नमस्कार, मैं क्षितिजा देशमुख। चुनावी महासंग्राम, बीसीएन के चुनावी महासंग्राम इस कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। आज हम आरवी आए हैं और यहाँ हम बातचीत करने वाले हैं लोकसभा चुनाव के मद्देनजर जो यहाँ के प्रत्याशी है राष्ट्रवादी शरद चंद्र पवार गुट के वो प्रत्याशी है अमर काले। इनसे हम देख, हमें सबको पता है कि इस बार पहली बार ऐसा हुआ है कि वर्धा में कांग्रेस ने ये जगह छोड़ दी है और अपने अलायंस के साथ जो पार्टी है राष्ट्रवादी शरद चंद्र पवार गुट के प्रत्याशी को यहाँ से उम्मीदवारी जाहिर की गई है। हम उनसे बात करेंगे, जानेंगे कि किस तरह से वो इस चुनाव को देख रहे हैं, क्योंकि यहाँ से वो पहले विधायक रह चुके हैं और बहुत उन्हें अनुभव है राजनीति का। सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है सर आपका हमारे इस कार्यक्रम में।
Thank you very much.
क्या बताओगे सर कि बीजेपी के जो सांसद रह चुके हैं यहाँ से दो बार, रामदास तडस, उनसे आपका मुकाबला होने वाला है। आप भी यहाँ से विधानसभा के मतलब विधानसभा से यहाँ चुनकर आए हो, आप राजनीति में आपका प्रदीर्घ ऐसा अनुभव रह चुका है, आपको विरासत में मिली है राजनीति, क्या बताओगे?
अभी तक तीन बार आरवी विधानसभा क्षेत्र का मैंने प्रतिनिधित्व किया है और इस बार वर्धा लोकसभा क्षेत्र से पवार साहब के आशीर्वाद से मुझे उम्मीदवारी मिली है। और जहाँ तक मैं समझता हूँ कि जितना भी मैं क्षेत्र में अभी कैनवासिंग के लिए घूम रहा हूँ, उस हिसाब से बहुत ही अच्छा रिस्पांस लोगों का है और मोदी सरकार के खिलाफ और बीजेपी गवर्नमेंट के खिलाफ जनता में बहुत भारी रोष है और जनता सिर्फ राह देख रही है कि कब 26 तारीख आएगी और हम वोटिंग करके मोदी सरकार को इस देश से बाहर निकालेंगे।
बिल्कुल, जिस तरह से हमने देखा कि वो दो बार सांसद यहाँ से रह चुके हैं, जो भाजपा के प्रत्याशी है, आपके प्रतिस्पर्धी है इस बार, आ, क्या बताना चाहोगे कि किस तरह का विकास आप आ, मतलब एक्सपेक्ट करते हो कि अगर मैं सांसद बनता हूँ यहाँ से तो मुझे मेरे वर्धा के लिए, मेरे लोकसभा क्षेत्र के लिए इस तरह का काम करना है, क्या एजेंडा है?
<clears throat> सेंट्रल गवर्नमेंट की जो भी स्कीम्स है वो वर्धा में इम्प्लीमेंट करने के लिए मैं कार्यरत रहूँगा, मैं प्रयास करूँगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि 10 साल रामदास जी तड़स साहब इस क्षेत्र के सांसद थे, लेकिन इस 10 साल में जो विकास लोग उनसे अपेक्षित थे कि एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इतना डेवलपमेंट हमारा हो जाएगा, लेकिन इस 10 साल में टोटल फेल्यूर इस 10 साल में तड़स साहब का कार्यकाल रहा है। और लोगों की अपेक्षा इसलिए ज़्यादा थी क्योंकि तड़स साहब भारतीय जनता पार्टी के खासदार थे और गवर्नमेंट भी 10 साल बीजेपी का ही केंद्र में था और क्लियर मेजोरिटी का गवर्नमेंट था। तो क्लियर मेजोरिटी के गवर्नमेंट रहने के कारण और खुद सांसद तड़स साहब बीजेपी बीजेपी के रहने के कारण लोगों को ऐसी अपेक्षा थी कि कॉम्बिनेशन अच्छा है, सेंट्रल में बीजेपी का गवर्नमेंट है, हमारा सांसद भी बीजेपी का है, इसलिए बहुत ही एक बहुत बड़ी तरह से यहाँ पे विकास होगा ऐसे लोग अपेक्षा कर रहे थे। लेकिन जनता के अपेक्षाओं पे अभी पानी फेर दिया गया है इस दस साल में। और एक भी ऐसा काम जो तड़स साहब बोले कि मैंने ये दस साल में रिमार्केबल काम कि ये, ये मतदार संघ की जनता जो याद रखेगी, ऐसा एक भी काम इस दस साल में नहीं हुआ है।
बिल्कुल।
इसी इसलिए लोगों में भारी मात्रा में वर्तमान सांसद रामदास जी तड़स इनके बारे में भी रोष है।
बिल्कुल, आप जिस विधानसभा क्षेत्र से आ रहे हो, जिस लोकसभा सांसद का आप अभी प्रत्याशी हो, तो मुझे बताइए आप जहां से आ रहे हो वो बहुत ज्यादा वहां पर किसान लोग हैं, ग्रामीण क्षेत्र अधिकतर है, तो ऐसे में किसानों के लिए आपकी क्या रणनीति होगी या क्या योजना होगी?
नहीं, किसानों के लिए इंडिया आघाड़ी ने जो उन्होंने जो मैनिफेस्टो जाहिर किया है उसमें किसानों के लिए सबसे महत्व की बात उन्होंने रखी है कि अगर इंडिया गवर्नमेंट का क्लियर मेजोरिटी से गवर्नमेंट बनता है तो किसानों को जो उनका जो हमी भाव है उसकी कायदेशीर गारंटी देने का वचन ये इंडिया आघाड़ी के मैनिफेस्टो में दिया गया है। और मैं समझता हूँ ये सबसे बड़ा महत्व का विषय किसानों के संदर्भ में है और उनको उचित दाम अगर उनके फसल के मिलते हैं तो मैं समझता हूँ इससे किसानों को बहुत ही बड़ा फायदा होगा और जो किसान आत्महत्या वगैरह जो भी हम देखते हैं उस सब बातों पे रोक लगी, ऐसा मेरा मानना है। तो ये सबसे बड़ा एक वचन इंडिया आघाड़ी ने किसानों को दिया है।
बिल्कुल, हम देखते हैं कि युवाओं का भी कई समस्या है, युवा की बेरोजगारी है, इस समस्याओं से निपटने के लिए आप क्या करना चाहोगे?
नहीं, अभी जब यहाँ पे वसंत साठे थे तो उन्होंने भुगाव स्टील प्लांट एक प्लांट यहाँ पे लाया था। उस प्लांट में बहुत से लोग काम करते हैं। तो इससे मैं मैं इंडस्ट्रियलाइजेशन भी यहाँ पे ज़रूरी है। कुछ उद्योग आए बाहर से और उद्योगों उद्योग के माध्यम से युवाओं के हा, हाथों को काम मिले, ये हमारी सब सोच है। लेकिन इस दस साल में एक भी कोई उद्योग यहाँ पे आया नहीं, इसलिए युवाओं में बहुत ही तीव्र नाराजी गवर्नमेंट के बारे में है।
बिल्कुल, वर्धा एमआईडीसी में भी कई हमें पता है कि हम देखते हैं कि लोग कहते हैं कि एमआईडीसी है, यहाँ पर कोई कुछ भी बिजनेस मतलब कुछ भी उद्योग नहीं आ रहे, तो इसके लिए आपका क्या रहेगा?
यस। नहीं, बराबर, मैं यही बोलता हूँ कि अगर सांसद जिस पार्टी का है उसी पार्टी का गवर्नमेंट अगर सत्ता में है, मतलब के, केंद्र में है, तो लोगों की अपेक्षाएं बनती है। और जहाँ तक उसी बारे में कि कैसे हमारे युवाओं को काम मिले, इसके बारे में जो भी सांसद है उन्होंने सोचना चाहिए। और मैं समझता हूँ कि अगर तड़स साहब प्रयास करते हैं, क्योंकि हमारे ज़िले में महात्मा गांधी का आश्रम है, सेवाग्राम आश्रम हमारे ज़िले में है। महा ये ज़िले को पूरे देश में गांधी जिला करके पहचान है इस ज़िले की।
बिल्कुल।
तो मैं समझता हूँ कि अगर तड़स साहब इस मुद्दे को उठा के गांधी जिले का महत्व सेंट्रल को बता के, सरकार को बता के, स्पेशल कुछ पैकेज, स्पेशल कुछ फंड्स और कुछ विशेष उद्योग अगर यहाँ उन्होंने अगर लाए होते तो बहुत सा ये कॉन्स्टिट्यूंसी का पिक्चर है वो चेंज हुआ रहता है। लेकिन दस साल में महात्मा जी के नाम से एक भी बड़ा प्रोजेक्ट इस ज़िले में नहीं आया है, इसलिए जनता में तीव्र नाराजी है।
बिल्कुल। हमने जनता से बात की तब इस दौरान ऐसा बहुत से जनता द्वारा मतलब लोगों द्वारा कहा गया है कि कोविड में कुछ ट्रेन जो है यहाँ का स्टॉपेज बंद हुआ था वर्धा से, तो इसके लिए आप क्या करना चाहोगे?
अब कुछ कुछ चालू है, कुछ अभी तक बंद ही है, तो इस बारे में तो प्रयास करेंगे कि जैसे पहले थे स्टॉपेज वो फिर से पूर्ववत हो।
बिल्कुल। नागरिकों की कुछ बेसिक समस्याएं हैं जैसी पानी की समस्या हो या रास्तों की समस्या हो, इसके लिए भी कई दिनों से वर्धा का जो पुलिया है मेन चौक का वो भी बनना बाकी है। आठ साल लगभग उसको बनते बनते, अगर आप आते हो सांसद बनके तो ये कब तक बनकर पूरा होगा?
<laughs> नहीं, उसके लिए अभी मैं कमेंट करना उचित नहीं रहेगा, क्योंकि लेकिन इतना पक्का है कि मेरे तरफ से जो भी कोशिश है मैं पूरा करूंगा। और ये तो वर्तमान सांसद के फेलियर के सब एग्जाम्पल्स है आपके सामने। हमारा ये आरवी तलेगांव रास्ता जिसका भूमि पूजन सात साल पहले हुआ था, वो अभी भी कंप्लीट नहीं हुआ है। तो ये ये सब काम जो ओवरब्रिज है रेलवेज के, जो सेंट्रल के अंडर में आते हैं, वो पूरे करना तो खासदार जो सांसद है उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। लेकिन सिंधी में है, हिंगनघाट में, शायद पुलगांव में है, ये वर्धा में है, ये टोटल मतलब काम आठ आठ साल से रुके हुए हैं। तो ये सांसद जो है हमारे, उनका फेलियर ही बताता है।
बिल्कुल। आ, किन मुद्दों को लेकर आप जनता के पास जा रहे हो और क्या अपील करना चाहोगे हमारे माध्यम से?
नहीं, हमारा सबसे महत्व का विषय ये है कि 2014 में गवर्नमेंट में आने के पहले भारतीय जनता पार्टी ने जो भी आश्वासन इस देश की जनता को दिए थे, उसमें से कितने आश्वासन पूरे हुए हैं, यही हम जनता को पूछ रहे हैं। यही हमारा एजेंडा है कि आप बताइए कि आपको 2014 में जब गवर्नमेंट आने के पहले जो जो आश्वासन इस गवर्नमेंट के माध्यम से दिए गए थे, उस हिसाब से कौन से आश्वासन उसमें से पूरे हुए हैं, ये आप हम जनता को पूछ रहे हैं। और बाद में रहा इंडिया आघाड़ी का मैनिफेस्टो, वो तो हमने ऑलरेडी डिक्लेयर कर ही दिया है और हमारे मैनिफेस्टो को लेकर हम लोगों के सामने जा रहे हैं। लेकिन उसके साथ ही 10 साल में जो वादे किए थे उसका हिसाब भी हम जनता को मांग रहे हैं कि आप ही बताइए क्या हुआ है, क्या नहीं हुआ है।
बिल्कुल। बिल्कुल। क्या अपील करना चाहोगे जनता से?
नहीं, बस इस देश में लोकशाही बचना चाहिए, इस देश में बाबा साहब का संविधान बचना चाहिए। और जो लोग यहाँ पे बात करते हैं कि हमें 400 सीट दे दो, हम हम भारत का संविधान बदल देंगे, मैं समझता हूँ कि भारत की ताकत संविधान है और इस संविधान को बचाने के लिए जो भाषा ये ऐसे लोग करते हैं उनको इस देश से उखाड़ फेंकने के लिए मैं जनता से अपील करता हूँ।
बिल्कुल, तो ये थे अमर काळे और हमें सबको पता है कि वर्धा के लिए लोकसभा के दूसरे चरण में यहाँ चुनाव होने और उस संदर्भ में हमने जो है इनसे जानकारी ली है और बातचीत की है लोकसभा election के तौर पर। वक्त हो गया यही रुकने का। चुनावी महासंग्राम में आप देखते रहिए BCN NEWS. नमस्कार।
Thank you.